दोस्तों आपके बॉस ने कुछ इस तरह का टास्क आपको दिदिया, कैसा टास्क? यहाँ पर देखिए, मेरे स्क्रीन की उपर आपको एक वेबसाइट विजिट की वी दिखाए दे रहे हैं और इस वेबसाइट की उपर यहाँ एक टेबल दिखाए दे रहा है और आपकी बॉस ने आ कि इस website पे जितने भी टेबल या जितने टेबल है उसमें से दश टेबल का data एक श्राट करके Excel मेले लो तो आप एक-एक data को एसे copy करोगे फिर paste करोगे ये तो बहुत time जाएगा रैट तो time सेव करना है समय बचाना है तो आपको यह trick सीखना पड़ेगा मैं सतीश, Learn More चैनल में आप साकवा सवागत करता हूँ, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल पे नहीं में मैंनों तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल ऐकों पे क्लिक कीजिए और आपको मेरी टीचिंग पसंद है तो डिस्क्रिप्शन में जाकर मेरी वेबसाइट चेक क मतलब टेबल के रिकॉर्ड्स को आपको एक्सल में लेना है तो एक बार पहले जलग दिखाना चाहूँगा एक्जाटली काम कैसे होगा यह पर देखिए एक विंडो आर आपके सामने जो है पावर आटोमेट का और इसमें एक्स्टेट टेबल फ्रॉम वेबसाइट करके मै मैं अपको बताओगा इसमें कोडिंग की बिल्कुल ज़रूत नहीं है और यहापर मैं रन बटन दिखाए दे रहा है यहापर रन बटन पे अभी क्लिक करूंगा जैसे मैं रन करता हूँ मैं आपको दिखाता हूँ कि यह काम कैसे का चली यह रन हो रहाँ आपके सामने तो किसी भी वेबसाइट से डेटा एक्स्राइट करने का यह तरीका होता है पाउर आटोमेट की मदद से दोस्तों और यह मैं आपको स्टेब बाताने होला इसमें कोई कोडिंग की ज़रुरत नहीं है और आटोमेशन आप पाउर आटोमेट यह सॉफ्टर की मदद से फ्री मैक कर सकते है मैं अगर आपकी वी प्री है. अगर आपके वेपे वेश बास एक वीन रीमेसे प्रेश की है तो आप beta if Snow juste if Snow estelle, इस वीR Intern Linux 11 है यह एक ही नहीं करता है, बहुत सारी आटोमेशन और भी है, लेनमर चैनल पर अल्रड़ी मैंने वीडियो बना है, उसका आई बटन पर लिंक आपको दे दूंगा, तो यहां पर दिखिए हमें करना के है, टेबल में से डेटा एक्स्टाट करना है, तो सबसे पहले आप जब प करना है, तो मैं नाम देता हूं, एसा ही कुछ, टेबल डेटा एक्स्टाट फॉम वेबसाइट, ऐसा कुछ नाम दे सकते हैं, इतना ही मैंने नाम दे दिया और क्रियेट बटन पर क्लिक करूँगा, अब यहां पर एक फ्लो क्रियेट करना है हमें, बिसिकली उसके एक यहां पर जो इंट्रोपार्ट में वेबसाइट दिखाई, यह वेबसाइट से मुझे डिटा एक्स्टाट करना है, यह टेबल का, यह आपको पता है, तो पहले हम यह यूरेल को कॉपी कर लेंगे, यह उपर दिखाएदेर है वेबसाइट का यूरेल, इसे हम सिलेक करेंग यहां पर दिखिए, ब्राउजर आटोमेशन, नीचे हम आएँगे, यहां पर लॉंच न्यू माइक्रोसॉप्ट यह दिखाएदेर है, लॉंच न्यू माइक्रोसॉप्ट एज, यह एक्शन हम एड़ करेंगे, तो लॉंच न्यू माइक्रोसॉप्ट एज को मैं यहां पर या फिर आप डबल क्लिक करके से उपन कर सकते जैसे आप डबल क्लिक करोगी या ड्राइग अड्राप करोगे तो ये विंडो आपके सामने आएगा इसमें आपको बताया जा रहा है कि आप एक ये विंडोंच करोगे ये विंडोंच करोगे एज ब्राउजर और लाउंच करने के बाद उसमें कुन सी वेफसाइट विजिट होनी चाहिए वो यॉर्य मैं पेस्ट करना जो एड्रेस मैं अभी कॉपी किया था ना मारी वेफसाइट का डेटाबस.net तो यहां पे पेस्ट कर कि अगर हमने इस फ्लो को रन किया वेफसाइट विजिट करेगा अब दूसरी स्टिप्स क्या है हमें इस वेबसाइट से डिटा ले ले लेना, तो इस वेफसाइट को मैं थोड़ा सा राइट मेरक दोंगा यहां पर चोटा डीट मेरक दोंगा और यहां पे पावर ऑ्टो म एक चोटा सा option आपको मिल रहा है, चोटा सा नहीं, बहुत काम का option वेसे भी, हम जो भी actions करेंगे, यह सारे कि सारे record होने वाले, capture the steps of your automation to be converted into flow actions, तो यह steps capture करेगा, याद रखिए, तो इस पे मैं क्लिक करूँगा, जैसे मैं क्लिक करूँगा, एक window अपनो की चोटी सी, इसके ल जैसे मैं record करूँगा, उसके बाद जा जा मैं क्लिक करूँगा, जो जो actions मैं करूँगा, वो सारे क सारे record हो जाएंगे, मैं record बटन पर क्लिक कर रहा हूं, और मैं अगर यहाँ पर इस website कई पर क्लिक करता हूं, तो यह दिखिए, है ना, record हो चुका है, तो मुझे यह click नहीं सबसे पहले मैं क्या करूँगा, यह पे जो टेबल का हेडर दिखाए दे रहा हूं यह पोजिशन और यहाँ पर मौस पंटर लेक्या हूंगा, याद रखिए, और जैसे मैंने मौस पंटर यह लाए तो यह रेड बार में यहाँ हो रहा हूंगा, उसके बाद इसके बाद र एक्सटर एंटर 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 एं next button के पर mouse finder लाके right click कर रहा है जहां से सुनियेगा उसके बाद यहां पर set this element as a pager यहां पर क्या करना है set this element as a pager great okay यह दोनों आपने किया action देखे रेकॉर्ड हो चुका यहां पर dotted border आचुका है table के लिए और यहां पर भी dotted border आचुका है दोनों action record हो चुका है और अभी आप done करेंगे आपे done that's it इतना है करना action जैसे आपने action कर लिया अब यह जो data extract होगा यह output data नाम के variable में store होगा मुझे excel में चाहिए और यह website की पूरे के पूरे table को ले लेगा यानि कि यहां पर जितनी भी table हो सबको लेगा मुझे 10 table ही चाहिए तो मैं क्या करूंगा यहां पर यह जो action है इसमें double click करोंगा और कुछ editing करोंगा चोटा सा editing करना है यह पर आपको क्या editing करना है all available data नहीं लेना है only the first 5 table चलो फाच टेबल ही लेते only the first 5, 10 लेना है तो 10 ले लो आप जितना चाहते उतना table आप यहां पर ले सकते हैं only the first 5 pages पाच टेबल आ जाएंगे और उसके बाद यहां पर variable में नहीं data store करना है excel spreadsheet में करना है कहां पर करना है excel spreadsheet और इसे आप save कर दो save करने के बाद आप इस action को run करके देख सकते मैं यहां पर run button पर click करता हूं जैसे मैं run करूंगा यहां पर कुछ action हो रहा है आपको दिखाए दे रहा है पहले website visit हो चुकी है और यह पहला page भी मतलब पहला table वो extract कर रहा है फिर दूसरा table यहां पर देखे नीचे आपको दिखाए दे रहा action run हो रहा है और यह automatic हो रहा है पाच टेबल को extract कर लिया data यहा यहां पर header थोड़ा सा उपर नीचे आ चुका है तो आप इसे header को remove कर सकते है एक सब से लेकर करके सब को लेकिन यहां पर पूरा पूरा table आ चुका है एक्स्ट्रैट हो के basically तो आपको एक एक कौफी करने की यहां पर जरुरत नहीं पड़ेगी अभी क्यूंकि मैंने यह actions आ लागा तो like, share और comment ज़रूर कीजिए और अगर आपको मेरी teaching channel अच्छी लगती है तो मेरी website की link description में दिए जहां पे तेर सारे courses आपको घर बैटे बैटे सीखने में लेंगे computer के और ISO certificate के साथ और courses आप घर बैटे बैटे कर सकते हैं साथी में मैं आपको बताना चाहूंगा क Power Automate यह applications आपको अच्छे से सीखना चाहिए क्योंकि आगे चलकर आपका बहुत सारा टास्ट जो है Power Automate आटोमेटिक करता है और मैं डिदे डिदे करके इसकी उपर वीडियो लेके आ रहा हूं अगले वीडियो के अंदर तब तक के लिए अपना खैल रहिए सीखते रहिए सीखाते रहिए बाई बाई